Hey guys, welcome to success Dilip. मैं दिलीप कुमार, स्वागत है आपका इस वीडियो में। तो दोस्तों, रेलवे ने सभी स्टूडेंट्स के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी दे दी है। ग्रुप डी का एग्जाम जो भी कैंडिडेट दिए हैं उनके लिए बिगेस्ट अपडेट है। फाइनली गाइस 11 अक्टूबर को यहाँ पर एग्जाम जो है वो खत्म हुई है, यानी कि दो दिन पहले, और फाइनली इसकी रिजल्ट आंसर की इसको लेकर नोटिफिकेशन जारी कर दी गई है। दैट इज ग्रेट न्यूज़ है, क्योंकि रेलवे फॉर्म में है भाई। इतनी जल्दी प्रोसेस आज तक रेलवे ने आ, किया ही नहीं है कि इतनी जल्दी यहाँ पर जो है वो अपडेट निकाल दे। फाइनली इसलिए ऐसा इसलिए कर रही है क्योंकि बहुत बड़ी भर्ती जो है वो निकलने वाली है रेलवे की तरफ से। इसकी प्रोसेस को लेकर बहुत जल्दी दिखाई जा रही है। जितने भी स्टूडेंट हैं, खास करके अवेयरनेस टेक्निकल फील्ड को आईटीआई और डिप्लोमा कैंडिडेट तैयार हो जाओ एक बड़ी भर्ती इसके लिए। कौन कौन सी वैकेंसीज निकलने वाली है आपको भी पता है, मैं बताने वाला हूं नोटिफिकेशन के साथ। सबसे पहले चलिए देखते हैं आंसर की कि नोटिफिकेशन में क्या है। जितने भी स्टूडेंट ग्रुप डी का एग्जाम दिए एक बार comment करके जरूर बताना कि आपका लगभग कितना मार्क्स आ सकता है। ओके, तो गाइस ये है official notification ministry of railways government of India द्वारा आरआरसी 01 2019 की जो रिक्रूटमेंट है लेवल वन यानी कि ग्रुप डी वाली वैकेंसीज। यहाँ पर आप देख सकते हैं viewing of question paper responses and keys and raising of objection if any two questions या फिर ऑप्शन या कीज, यानी कि जो आपकी इसकी नोटिफिकेशन है, जो क्वेश्चन पेपर क्वेश्चन पेपर के साथ जो आंसर की आती है ना, यानी कि कितनी आपने सही की, कितने गलत हुए हैं, एक्चुअली में सही किया है। उसके बाद अगर आप ऑब्जेक्शन लगा सकते हैं क्वेश्चन के हिसाब से या फिर ऑप्शन के हिसाब से या फिर आंसर की इसके हिसाब से, इसके बारे में बताया जा रहा है। Guys the computer based test on pay level one against इतना इतना जो 2019 की 17 अगस्त 2022 से स्टार्ट हुआ था फाइनली एग्जामिनेशन और 11 अक्टूबर 2022 तक खत्म हो गई। तीन महीने में ग्रुप डी का एग्जाम ले लिया गया, वहीं पे एक साल तक सिर्फ एनटीपीसी का एग्जाम चला था गाइस। इतनी जल्दी फास्टिंग हुई in various phases and order enable candidate who appeared in the CBTs to viewer their question paper response and answer keys. ये link will be provided on the website of RRB. सभी जोन में प्रोवाइड आपको मिल जाएगी। एक्टिव फोर्टीन अक्टूबर 2022 से लेकर आपको एक बजे से ये लिंक एक्टिवेट होगी। 19 अक्टूबर 2022 तक आप चेक कर सकते हैं, जो कि तेईस पचपन यानी कि रात्रि के ग्यारह बज के पचपन मिनट में। गाइस ये शेड्यूल आप देख सकते हैं कि जो आप ऑनलाइन आंसर की, जो ग्रुप डी का आंसर की है वो चौदह अक्टूबर से लाइव हो जाएगी। इसकी जो ऑब्जेक्शन वगैरह करने की जो भी डेट है, क्योंकि हर टाइम देखिए रेलवे क्या करती है, को क्वेश्चन में गलती होती है। एनटीपीसी में आपको क्या हाल हुआ था पता ही है, रिवाइज रिजल्ट रिलीज करना पड़ा था रेलवेज को, कितनी बड़ी प्रॉब्लम आई थी उसमें। तो होपफुली ऐसा फेज हमें नहीं करना पड़े। ग्रुप डी में अच्छी रेस्पॉन्स मिले और क्वेश्चन में जो भी गलत होगी उसकी ऑब्जेक्शन आप कर सकते हैं 15 अक्टूबर तक। और फाइनली क्वेश्चन पेपर ऑब्जेक्शन की जो राइजिंग पेमेंट विंडो आपका होगा वो 19 अक्टूबर 2022 तक ये भी हो जाएगी कंप्लीट। और ऑब्जेक्शन फ़ी जो प्रिस्क्रिप्टेड फ़ी ऑफ रेजिंग का रखा गया है गाइस, जो कि रेजिंग कर सकते हो ऑब्जेक्शन के लिए, तो पचास रुपये होगा plus applicable bank service charge कुछ। तो यहाँ पे आपका पचास रुपये लगने वाला ये इसके लिए है, यानी कि क्वेश्चन पेपर से रिलेटेड आपका होगा। मान लीजिए क्वेश्चन ही गलत लग रहा है, आपको ऑब्जेक्शन करना चाहते हैं तो ये आपको पचास रुपये देकर आपको क्या है ऑब्जेक्शन लगाना होगा। ओके गाइस, ये समझ में आ चुका होगा, अगर नहीं भी आया हो तो आंसर की आने दो, मैं सब बता दूंगा क्या होने वाला है कि क्या चीज़ होगा उसमें। ओके, और ऑनलाइन पेमेंट कर सकते हैं, ये पचास रुपये के बारे में बताया गया है। बाकी बात सिर्फ यही है इसमें कि उन्नीस चौदह अक्टूबर को आपका लाइव हो जाएगी एक बजे से। आज कितना है, तेरह अक्टूबर है, यानी कि कल ही आपकी आंसर की इस आने वाली है। तो एक बहुत बड़ी अपडेट है, रेलवे बहुत तेज़ी से सारी प्रोसेस को ख़त्म कर दी जाएगी दिसंबर टर्म, टोटली दिसंबर 2022 तक ख़त्म हो जाएगी इसकी जितनी भी प्रोसेस हो। ज्वाइनिंग गाइस मार्च तक कंप्लीट कर दी जाएगी, जो ऑफिशियल में बताया गया था नोटिफिकेशन में, जो वीडियोस बनाई थी उसमें। तो फाइनली अपडेट इसके पास नहीं है, क्योंकि 2023 में अप्रैल मंथ के आ, लगभग अप्रैल मंथ में आपकी बम्पर भर्ती आने वाली है 1.5 लाख की सिर्फ फ्रेश वैकेंसीज, जिसमें भर्ती होगी। सबसे पहला मोस्ट जो सबसे ज़्यादा भर्ती देखने को मिल सकती है वो एलपी टेक्नीशियन की भर्ती होगी गाइस, एक बहुत बड़ी लार्ज स्केल पे वैकेंसीज है। और फिर से आरआरसी ग्रुप डी की भर्ती आने वाली है, जिसमें मोस्टली आईटीआई या फिर अप्रेंटिसशिप वालों को यहाँ पर जो है वो कवर किया जाएगा। देन आपका सबसे बड़ी भर्ती उसके बाद जेई है, अप्रॉक्सीमेटली पंद्रह हज़ार वैकेंसी जो है वो सिर्फ जेई की निकलने वाली है। आरपीएफ की दस हज़ार प्लस होने की, एमआई की वैकेंसीज एंड टीसी की जो आपका टीटीसी है उसके लिए वैकेंसीज निकलने वाली है सात साढ़े सात हज़ार के करीब। तो बहुत वैकेंसीज है जो कि 2023 में देखने को मिलने वाली है आपको। तैयार रहो यार, अपनी तैयारी स्टार्ट कर दो एक बड़ी भर्ती इसके लिए। यही अपडेट देनी थी क्योंकि रेलवे फॉर्म में आ चुका है। बाकी बात जिनका भी आंसर कीज आने वाला है, मार्क्स आपको कितना लगता है कि आ सकता है वो कमेंट करके ज़रूर बताएं अपने जोन वाइज। ओके गाइस, तो कैसी लगी न्यूज़ ज़रूर बताइएगा, यूजफुल लगी हो please like share and subscribe करें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।